हेलो गाइज, आप इस वीडियो को ये सोच कर देखिए कि अभी आपको कुछ नहीं आता है। इजीली आपको दिख रहा होगा प्रकाश के वर्ण विक्षेपण। गाइज, आपसे पूछा जा सकता है कि प्रकाश के वर्ण विक्षेपण किसे कहते हैं, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण क्या है, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण की क्या परिभाषा होती है, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण से आप क्या समझते हैं, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण को बताइए, या आपसे पूछा जा सकता है प्रकाश के वर्ण विक्षेपण को समझाइए, या आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का क्या तात्पर्य है। तो गाइज, आपको बिल्कुल डरना नहीं है, जो मैं आज बताऊंगा वही आपको लिखकर आ जाना है, आपको इजीली नंबर मिल जाएगा। तो गाइज चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइज यहाँ पर देखने को आपको मिल रहा होगा प्रकाश के वर्ण विक्षेपण, जिसे इंग्लिश में कहते हैं डिस्पर्सन ऑफ लाइट। आगे है, जब श्वेत प्रकाश की किरण किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तो वह सात रंगों में टूट जाती है, जो कि यहाँ पर ये रहे रंग, जो सात रंग होते हैं ना, यहाँ पर ये रहे, जैसे में हो गया बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी, लाल। ये सभी सात रंग है जो टूटे हैं अभी। ये आपको अभी कुछ नहीं आया होगा, आप यहाँ पर एक एक चीज़ को ध्यान से सुनिए। गाइज मैंने यहाँ पर एक एक चीज़ को बहुत ही बढ़िया से छापने का प्रयास किया है। यहाँ पर देखिए, ये आपके सामने क्या है, सूर्य है, ओके। और सूर्य के प्रकाश को हम कहते हैं श्वेत प्रकाश। ये एक चीज़ आप नोटिस कर लीजिए पहले, सूर्य के प्रकाश को क्या कहेंगे, श्वेत प्रकाश। और इससे किरण निकल रहा है, जैसे यहाँ से श्वेत प्रकाश की किरणें निकला और कहाँ आ गया, ये आप देख पा रहे हैं ना, ये कांच की तरह अपवर्तक सतह है। जी हाँ, ये क्या है, कांच की तरह अपवर्तक सतह है, जिसे हम प्रिज्म कहते हैं, और ये त्रिभुज के आकार का होता है। जी हाँ साथियों, आप सुन पा रहे हैं ना, ये क्या है, प्रिज्म है, जो कि त्रिभुज आकार का होता है। और ये किसी भी किरण को क्या कर देता है, मोड़ देता है, या कहीं भी इसको मोड़, ये कहीं भी मोड़ सकता है, इधर उधर कहीं भी मोड़ सकता है। तो गाइज जैसे ही हम प्रकाश की किरणों को इस प्रिज्म पर लाएं तो क्या करता है प्रिज्म कि ये सात रंगों में तोड़ देता है। जी हाँ साथियों, ये प्रिज्म क्या कर देता है, प्रकाश की किरणों को ये सात रंगों में तोड़ देता है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, तोड़ा कितना रंगों में है, सात रंगों में। जैसे लाल हो गया, नारंगी हो गया, पीला हो गया, हरा हो गया, नीला, जामुनी, बैगनी, ये सभी रंगों में ये तोड़ दिया। ओ my God, ये जो प्रिज्म है ये सात रंगों में तोड़ दिया सूर्य की प्रकाशों को। तो ये जो घटनाएं हैं ना, तोड़ना यानी गया रोशनी और इसे सात रंगों में तोड़ दिया, तो यही घटनाएं हमारे क्या हो जाएंगे, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण। गाइज प्रकाश के वर्ण विक्षेपण से आप ये आसानी से समझ सकते हैं कि प्रकाश के जो किरणें हैं ना वो टूटना, अब यहाँ पर टूट गया सात रंगों में, तो यही सात रंगों में टूटना ही हमारा कहलाता है प्रकाश के वर्ण विक्षेपण। तो इजीली आपको समझ में आ गया होगा। और हाँ, जो सबसे ऊपर है ना लाल हो गया तो इसका तरंग दैर्ध्य क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा, और जो सबसे नीचे है उसका सबसे ज़्यादा कम होगा। तो एक चीज़ आप नोटिस कर लीजिए। तो गाइज इस परिभाषा से तो आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि ये होगा कि मैंने आखिर आपको बताया क्या। यही बताया कि जब श्वेत प्रकाश की किरण किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये सूर्य की जो प्रकाश है एक प्रिज्म से गुजर रहा है, ये प्रिज्म है, ठीक है, इससे गुजर रहा है, तो ये सात रंगों में टूट गया। तो यही टूटा हुआ घटनाएं क्या कहलाएंगे, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण में बार बार आपको कह रहा हूं। तो गाइज आशा करता हूं कि यह आपको समझ में आ गया होगा। आप इजीली आसानी से याद रखिए कि प्रकाश की किरणों को सात रंगों में टूट जाना ही प्रकाश के वर्ण विक्षेपण कहलाता है। आशा करता हूं कि यह भी आपको आ गया होगा। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीख मिला हो तो भाई प्यारा सा एक लाइक कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।